दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारी वीडियोस को देखा होगा आपको मालूम होगा इससे पहले इन्हीं दोनों टीमों के जो मैंने आपको तीन मैच कवर किए उसमें से दो मैच मैंने आपको जिताए हैं जो कि 50 ओवर के मैच हो रहे थे। कभी अलग प्लेयर ने पहले मैच हमें शोभाना आशा ने विन कराया, वही दूसरे मैच में भी हमें विन कराया हुआ है। तो मेनली मैं आपको कहूंगा कि इस वाले मैच में अपना जो पहला रिस्क लूंगा वो लेकर के चलने वाला हूं राधा यादव के ऊपर, क्योंकि एक स्पिनर बॉलर है, क्योंकि अपने इंडिया की टीम के जीतने के 99% करीब chance भी रहने वाले हैं, क्योंकि ये जो मैच हो रहा है चेन्नई में होने वाला है। चेन्नई में स्पिनर की बॉल काफी स्पिन हो रही है, यानी कि स्पिनरी प्लेयर्स को आपको कैप और वीसी बनाने का भी सोचना है। और राधा यादव यहाँ पे आपको चार ओवर पूरा करेगी ही करेगी। सामने जो टीम है उनके ज्यादातर प्लेयर स्पिनर की बॉल पे बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है, तो ये एक ऐसी प्लेयर रहेगी जिसको आप अपनी टीम में कैप और वीसी बनाने का भी रिस्क ले सकते हो, क्योंकि ये एक ऐसी प्लेयर है जो कि बड़ी टीम के सामने अक्सर अच्छा परफॉर्म करके देने वाली बॉलर है और इस समय फॉर्म में भी है। उसके अलावा शोभाना आशा, अगर अपने इंडिया वाले पहले बल्लेबाजी कर रहे हैं वहां पर शोभाना आशा आपको 100% की टीम में भी लेना है और वहां पर आप इसको कैप और वीसी बनाने का जरूर से भरोसा कर सकते हो। श्रेयंका पाटिल, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि अच्छी बॉलर नहीं है, ये भी स्पिनर है, स्पिनर यहाँ पे चलेंगे ही चलेंगे। चेन्नई में मैच है, चेन्नई में सिर्फ और सिर्फ स्पिनर ही स्पिनर आपको चलते हुए नजर आएंगे, सिर्फ वही पेसर्स यहाँ पे सही बॉल पर कर पाएंगे जो कि आखिरी के ओवर्स में बॉल करेंगे, वरना फिर पेसर्स के यहाँ पे कोई रोल इतना रहेगा नहीं। तो अगर यहाँ पे श्रेयंका पाटिल भी खेलेगी तो 100% है कि मैं इसको भी अपनी टीम में लेकर के चलूंगा, फिर मैं कुछ भी नहीं सोचूंगा, तीन के तीनों स्पिनर को लेकर के चल लूंगा, क्योंकि south africa की टीम इससे पहले श्रीलंका से भी हार के आ रही है, अपने भारत से भी 50 ओवर का मैच की सीरीज हार करके आ रही है, अपने भारत से टेस्ट मैच भी हार करके आ रही है, वो भी इसी पिच पे। तो तीनों स्पिनर आपके लिए जरूरी रहेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से शायद श्रेयंका पाटिल को यहाँ पे नहीं खिलाया जाएगा, क्योंकि अपने इंडिया के पास पहले से 5 मेन बॉलर है, शोभाना आशा, रेणुका सिंह, राधा यादव और यहाँ से दीप्ति शर्मा और पूजा वस्त्राकर। अब इसमें हो यह सकता है कि पूजा वस्त्राकर या फिर यहाँ से किसी एक बॉलर को ना खिला करके ये लोग श्रेयंका पाटिल या फिर 6 बॉलर्स को भी ये लोग खिला सकते हैं, फिर वह बल्लेबाजों को कम करेंगे। अब यहाँ पे लोगों का सवाल यह है कि रेणुका सिंह को अपनी टीम में लिया जाए या फिर पूजा वस्त्राकर को। सीधे बोलूंगा, अगर अपने इंडिया वाले पहले बॉल कर रहे हैं वहां पर रेणुका सिंह को लेना है। क्यों? क्योंकि फिर ये आपको 20वां ओवर बॉल करेगी, यानी कि आखिरी के ओवर्स में भी बॉल करेगी और शुरू में नई बॉल से भी बॉल करेगी। वहां पे रेणुका सिंह एक अच्छी प्लेयर बन जाएगी। लेकिन, लेकिन मान लो कि अगर अपने इंडियन टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, वहां पर मैं पूजा वस्त्राकर को ले लूंगा, क्योंकि सेकंड बॉल में कहीं ऐसा ना हो कि ये सामने वाली टीम 14 ओवर या 16 ओवर में ही अपने दसों विकेट गंवा दे। और रेणुका सिंह ने ज्यादातर बार जब भी अपने इंडिया की टीम ने सेकंड बॉल किया कई बार यह फ्लॉप हुई है। तो पहले बल्लेबाजी में पूजा वस्त्राकर रन भी बना सकती है, अगर chance मिलेगा 10 रन 20 रन भी बना सकती है।
और फिर अगर इसको कहीं एक विकेट भी मिल गया तो इसलिए आपको 70 के करीब पॉइंट्स दिला जाएगी। तो इसी वजह से मैं अगर अपने इंडिया की टीम पहले बल्लेबाजी करेगी वहां पे पूजा वस्त्राकर को लूंगा, लेकिन अगर पहले बॉल है वहां पे रेणुका को लूंगा, क्योंकि पहले बॉल में फिर कंफर्म है कि वहां पे पूजा वस्त्राकर को बल्लेबाजी में chance नहीं मिलेगा। स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा, शेफाली वर्मा ने चेन्नई के इसी पिच पे इसी टीम के सामने 200 रन बना के आ रही है। स्मृति मंधाना इसी पिच पे इसी टीम के सामने 100 रन बना करके आ रही है। हरमनप्रीत कौर इसी पिच पे इसी टीम के सामने जो टेस्ट मैच हुआ वहां पे 68 रन बना के आ रही है। ऋचा घोष इसी टीम के सामने उसी मैच टेस्ट मैच जहां पे 600 रन बने वहां पे 86 रन बना करके आ रही है 90 बॉल पे, यानी कि चारों प्लेयर जरूरी है। अब यहाँ पे आप कर क्या सकते हो, अगर आप जीएल की टीम बना रहे हो, अगर अपने इंडिया की टीम पहले बॉल कर रही है, अगर वहां पे जे रॉड्रिग्स तीसरे नंबर पे आ रही है, वहां पे हरमन को ना लेकर के जे रॉड्रिग्स को अपनी एक या फिर दो टीम में जरूर से लेकर के चल सकते हो, क्योंकि इस वेन्यू पे स्पिनर की बॉल काफी स्पिन हो रही है, यानी कि chance ये भी है कि शेफाली वर्मा आपको बॉल से एक दो ओवर आसानी से कर सकती है, कर सकती है क्योंकि इसने कई बार बॉल करके दिखाया है। एल वर्मा आखिरी के पांच मैच से 244 रन बना करके आ रही है, क्या गजब के फॉर्म में हर मैच में अकेले रन बना रही है। south africa की टीम और से कप्तानी भी कर रही है, जरूरी प्लेयर है। यहां से बाकी कोई सही है नहीं। एस जाफना जो प्लेयर है बल्लेबाजी में आधवे नौवे नंबर पे आएगी, किसी काम की नहीं है। यहां से एम कैप, सभी लोग इसको कैप इसी बना रहे ना, बिल्कुल भी नहीं बनाना, बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि 20 ओवर का मैच है, वहां पे तेजी से रन बनाने को जाएगी, क्योंकि स्पिनर इतना ज्यादा गेम में रहेंगे और अपने इंडिया के पास स्पिनर इतने अच्छे अच्छे हैं कि मरिजेन कैप को अगर रन बनाने हैं तो स्पिनर के सामने रन बनाने होंगे, जो कि आसान नहीं होगा। अब मरिजेन कैप के पीठ में क्योंकि चोट लगी है, इंजर्ड है, पूरी तरीके से फिट नहीं है, इसी वजह से बॉलिंग से ओवर कर नहीं रही। अभी जो 50 ओवर के मैच हुआ है उसमें भी बॉल नहीं किया, अभी जो टेस्ट मैच हुआ उसमें भी बॉलिंग से एक ओवर भी नहीं किया, अभी जो उससे पहले श्रीलंका वाली सीरीज हुआ वहां पे भी इसने एक ओवर भी बॉल नहीं किया है, यानी कि बॉलिंग से इस समय ओवर कर नहीं रही है। और क्योंकि यहाँ पे कोई आसानी से रन बनेंगे नहीं, क्योंकि स्पिनर इतने बुरी तरीके से गेम में रहेंगे कि मरिजेन कैप बल्लेबाजी में कितने रन बना पाएगी जरूरी नहीं है। एदी क्लर्क को लेकर के चले रहा हूं, लेकिन इसमें अब आपको एक चीज है, सी ट्रायोन, कोई इसके बारे में नहीं सोच रहा है। सी ट्रायोन एक स्पिनर है और एक ऐसी प्लेयर है जो कि बल्लेबाजी में भी रन बना सकती है। मेनली 20 ओवर की प्लेयर है, मेनली 20 ओवर की प्लेयर है, बल्लेबाजी में भी पांचवें नंबर करीब आएगी और फिर आपको बॉल से भी 3 ओवर करीब बॉल भी करेगी, क्योंकि स्पिनर की बॉल यहाँ पे काफ़ी अच्छा स्पिन हो रही है। तो अपने इंडिया की टीम भी ऐसा नहीं है कि बुरी तरीके से हरा देगी, हो सकता है कि मैच बराबरी का भी हो सकता है क्योंकि 20 ओवर का मैच है। अगर अपने इंडिया वाले पहले बल्लेबाजी कर रहे हैं, यानी कि समझो कि सी ट्रायोन जो है अपने इंडिया के भी 6 से 6 विकेट के करीब गिरेंगे, तो वहाँ पे सी ट्रायोन ऐसा बॉलर आपको एक अच्छा बॉल कर सकती है या फिर बल्लेबाजी में भी रन बना सकती है। तो अगर आप जीएल के कॉम्बिनेशन बना रहे हो वहाँ पे जी ट्रायोन को लेकर के चलने का सोचना है जरूर से।
एन मलाबा भी एक अच्छी स्पिनर है, लेकिन अभी क्योंकि इतने हाई लेवल के मैचेस हो रहे हैं अभी मैंने भरोसा नहीं किया है, लेकिन जीएल की टीम में आप इसको भरोसा कर सकते हो। एक खाखा इसको मेनली तभी लेकर के चलने का सोचना भी है अगर लेना है, वरना मैं तो लेकर के नहीं चलूंगा। अगर इसको लेने का मन है तो सिर्फ और सिर्फ तभी लेना जब इनकी टीम अफ्रीका वाले पहले बॉल करेंगे। अगर पहले बल्लेबाजी है वहां पे इसका कोई रोल नहीं है, वहां पे इसका कोई रोल नहीं है। अभी के लिए मैंने क्या किया है, अभी के लिए मैंने इस तरीके की टीम बनाई। इसमें एक ही चेंज होगा कि अगर अपने एरिया वाले पहले बॉल करेंगे वहां पे मैं रेणुका को ही लूंगा, लेकिन अगर अपने एरिया वाले पहले बल्लेबाजी कर रहे होंगे वहां पे मैं रेणुका को ना लेकर के यहां से पूजा वस्त्राकर को ले लूंगा। अगर यहां से श्रेयंका पाटिल प्लेइंग इलेवन में खेल रही है तो सौ परसेंट है कि मैं इसको अपनी टीम में लूंगा और फिर वहां पे मैं इसको कैप और वीसी बनाने का भी सोचूंगा। और उसके अलावा आ, मेरे हिसाब से सही टीम है। सी ट्रायोन को लेकर के चल सकते हो। सी ट्रायोन एक अच्छी प्लेयर है, बल्लेबाजी में भी रन बना सकती है, बॉलर भी अच्छी है। यहाँ से टी ब्रिट्स जो कि मेनली फिफ्टी मेनली बीस ओवर की प्लेयर है, आएगी मारेगी जाएगी। अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करिए वहाँ पे टी ब्रिट्स को अपनी एक दो टीम में जरूर ले सकते हो। अगर जीएल की टीम है, स्मॉल लीग में मत लेना, दो तीन मेंबर्स वाले में लेने का कोई फायदा। एस लुस मेनली स्लो खेलने वाली प्लेयर है, स्लो खेलने वाली प्लेयर है, इसी वजह से मैं अभी लेकर के नहीं चल रहा हूं क्योंकि बीस ओवर का मैच है और ये एक अच्छी बॉलर भी है, ये एक अच्छी बॉलर भी है। तो अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करे वहां पे एस लूस आपको थोड़े से रन जरूर बना सकती है। अभी के लिए मैंने कैप दीप्ति शर्मा को लिया है, वीसी में स्मृति मंधाना को ऐसा सेफ लेकर के चल रहा हूं। लेकिन मेरा मन ये है ना कि मैं किसी बॉलर को बनाऊं। अगर अपने एरिया वाले पहले बॉल करेंगे वहां पे मेरा मन है कि मैं राधा यादव को वीसी बना लूं, लेकिन अगर अपने एरिया वाले पहले बल्लेबाजी करेंगे वहां पे मेरा मन यह है कि मैं शोभाना आशा को वीसी बना लूं। यानी कि सेकंड बॉल में शोभाना आशा अच्छी बॉल करती है, पहले बॉल में राधा यादव अच्छी बॉल कर सकती है। तो ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो भी होगी मैं टॉस होने के बाद आखिरी के 10 मिनट पे अपने इसी वाले टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपनी फाइनल टीम आपको भेज दूंगा। इसी चैनल पे मैं आपको हमेशा अपनी फाइनल टीम भेजता हूं, जिस भी मैच में मैं अपने पैसे लगाता हूं। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर पिन किया मिल जाएगा। अभी के भी फ्री में ज्वाइन हो जाना। इसी चैनल पे आपको हर एक मैच की फाइनल टीम मिलेगी जिसमें भी मैं अपने पैसे लगाऊंगा। चैनल पे नए आए हो, पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। इसमें आपको कोई चार्ज नहीं दे रहा, आपके लिए फ्री का लाल बटन है, इसके लिए हम काफी मेहनत कर रहे हैं, तो चैनल को अभी कभी सब्सक्राइब करके जाना।